फ्रेंड्स, जैसे डॉक्टर गुमाश्ता ने बोला, I am a gynaecologist, मैं एक हेल्थ केयर सिस्टम से जुड़ी हुई हूँ और मेरे पहले स्पीकर वो भी डॉक्टर थे और यहाँ पे उपस्थित बहुत से डॉक्टर लोग बैठे हैं। ये मेरी बात से सहमत हैं कि आज करंट मेडिकल सिनेरियो में जो पेशेंट और डॉक्टर का एक रिलेशन होता है उसमें बहुत कड़वाहट आती जा रही है, उसमें बहुत तनाव बढ़ता जा रहा है। तो शायद ये हमारे लिए एक चिंतन का विषय है कि हम अपना इंट्रोस्पेक्शन करें, आत्मविश्लेषण करें कि हम किस तरीके से इस मधुर संबंध को पुनः स्थापित कर सकें, किस तरीके से आने वाली जनरेशन के लिए ये आसान हो जाए कि फिर से एक डॉक्टर और पेशेंट का रिलेशन अच्छा बन सके। अम, इसी मेरा टॉपिक इसीलिए थोड़ा सा भिन्न है और uh, मैं इस बात को uh, यही बताना चाहती हूँ। जब हम लोग मेडिकल एग्जामिनेशन पास करते हैं तो हम एक ओथ लेते हैं, ओथ ऑफ हिपोक्रेटिक, जो कि हमें बताता है medical ethics के बारे में और उसका अपने जीवन में उसका पालन करने का। पर फ्रेंड्स, सबसे पहला लेसन, पहला लेसन medical ethics का हमको अपनी Ramayan में देखने को मिलता है, जबकि शायद ये हिपोक्रेट पैदा भी नहीं हुए थे, उस समय से medical ethics का प्रचलन शुरू हुआ है। और शायद Ramayan जैसी ऐसी कोई ग्रंथ नहीं है जो कि बहुत ही सरल भाषा में हमको अपने सिद्धांतों का, एथिक्स का और मर्यादाओं के बारे में ज्ञान देता है। ये दोहा मैंने लंका कांड रामचरितमानस से लिया है, जिसमें तुलसीदास जी कहते हैं, सचिव वैद गुरु तीन जो प्रिय बोलई भय आस, राज धर्म तन तीन कर होई बेगही नास। Which means that if a physician or a treating doctor, minister and teacher, they cringe out of greed, fear or displeasure in place of right, then gradually the health system, the kingdom and society get ruined. Hence, these three important pillars of the society, they should remain neutral, just and perform their duties without any pressure from the ruling government. आप में मुझसे सहमत होंगे कि इस दोहे का एक एक शब्द एक ideal health system, ideal judiciary और एडमिनिस्ट्रेशन को दर्शाता है। मेरे रामचरितमानस में ऐसे बहुत से इंसिडेंट्स हैं जो हमें अपनी मर्यादा के बारे में बताते हैं। मेरा जो प्रेजेंटेशन है, it is basically, it is based on an incident जब प्रभु ram का युद्ध महाबलशाली पराक्रमी लंकापति रावण के साथ लंका में होता है।
इस, इस युद्ध में लक्ष्मण जी घायल हो जाते हैं, उनको शक्ति लग जाती है ब-, मेघनाथ द्वारा ब्रह्मास्त्र छोड़ने से। और जैसे कि हमारी मेडिकल फील्ड में हम देखते हैं कि जब कभी कोई पेशेंट सीरियस होता है या ज़ख्मी बहुत क्रिटिकल कंडीशन में आता है तो उसको हम लोग, अ, वार्ड से एक इंटेंसिव केयर यूनिट में शिफ्ट कर देते हैं ताकि उसका बेहतर अच्छा इलाज हो सके। इसी प्रकार लक्ष्मण जी को भी युद्ध के मैदान से हटाकर आईसीयू यानी कि, अ, एक, अ, सही जगह पे जहाँ पे उनका उपचार हो सके उन्हें शिफ्ट कर दिया गया। इस प्रकार वैसे हम देखते हैं कि भगवान राम और शेषनाग के अवतार लक्ष्मण जी को वैसे कोई मार नहीं सकता, पर क्योंकि वो एक मानव लीला कर रहे थे, एक आम आदमी की व्यथा को वो दर्शा रहे थे, इसलिए और उनकी फौज में ऐसे ज़रूर बहुत ज्ञानी लोग होंगे जो कि, अ, लक्ष्मण जी का उपचार कर सकते थे, पर प्रभु राम ने बाल, अ, अपने विभीषण जी की सलाह मान के सुषेण वैद्य को बुलवाया। अब सुषेण वैद्य कौन थे? वो लंका के, अ, राजवैद्य थे, पर उन्होंने वहाँ आके लक्ष्मण जी का उपचार करना स्वीकार किया। इससे बड़ा medical ethics क्या हो सकता है कि एक दुश्मन के सिपाही को भी उन्होंने इलाज करने के लिए हाँ कहा। Such an event was only possible because of the strong and unshakable belief that both the opposing armies had in the strength of character of the physician. Tulsidas ji कहते हैं that both healer and the patient, they should work in unison towards the common goal of successfully fighting the ailment of a patient. पर उसके लिए ज़रूरी है कि there should be an unquestioned faith in the ability and intentions of the treating physician. Lakshman ji का जब एग्जामिन करते हैं सुषेण वैद्य, तो उन्होंने संजीवनी बूटी लाने का आग्रह किया। अब संजीवनी बूटी लंका के युद्ध मैदान में तो उपलब्ध नहीं थी, उसको हिमालय पर्वत से लाया जाना था और इसके बिना उनके प्राणों के बचने की संभावना नहीं थी। That means the prescription of Sushen Vaidya, it remain unchallenged. संजीवनी बूटी चाहिए थी तो वो चाहिए थी। अब उसके लिए हनुमान जी को चुना गया because he had special abilities and superpowers. Because and there was also a time limit कि संजीवनी बूटी सूर्य उदय होने से पहले पहुंच जानी चाहिए। जब कोई पेशेंट सीरियस होता है तो he goes in two phases. First is reversible phase. इस फेज में उसके ऑर्गन्स बराबर काम करते रहते हैं और अगर इस समय उसको सही चिकित्सा, सही इलाज मिल जाता है तो उसके प्राणों को बचाया जा सकता है।
But if this phase is crossed, patient goes in irreversible shock, उसके ऑर्गन्स डैमेज होने लगते हैं। अगर अब चिकित्सा दी जाती है तो बहुत बार हम उसे बचा नहीं पाते हैं। So this reflects the importance of time, the golden hour for treating an emergency for any patient. Hanuman ji आगे बढ़ते हैं हिमालय की तरफ तो उन्हें कालनेमी राक्षस द्वारा रोका जाता है, जो कि रावण का राक्षस था, सिपाही था। ऐसे बहुत से कालनेमी हमारे फील्ड में भी अचानक आ जाते हैं जब हम किसी भी मरीज़ को कुछ ऑपरेशन या किसी, अ, ट्रीटमेंट प्लान की सलाह दी जाती है, तो बहुत से लोग उनको डिस्करेज कहते हैं, अरे भाई वहाँ क्यों ऑपरेशन करा रहे हो, इसकी तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, ये मरीज़ तो ऐसे ही ठीक हो जाता, हमारे फलाने ने ये ऑपरेशन किया तो वो तो ख़त्म हो गया था, इसलिए आप तो दू-, डॉक्टर दूसरा चुनो। और इस तरीके से बहुत सी सलाह दी जाती हैं जो कि कभी-कभी मरीज़ के लिए उसके लिए हानिकारक हो जाती हैं, क्योंकि हम समय नष्ट कर देते हैं डिसीजन लेने में। हनुमान जी भी इसी तरीके से ऑब्स्टिकल्स पार करके पहुंचते हैं हिमालय पे, पर जब उन्हें वहाँ पे, अ, संजीवनी बूटी की समझ नहीं आती कि कौन सा है, तो वो टाइम नष्ट ना करते हुए वो डिसीजन लेते हैं कि क्यों ना मैं पूरे पहाड़ को ही लेके चलता हूँ, जिससे सुषेण वैद्य जो है वो उसको उसमें से संजीवनी चुन सके और लक्ष्मण जी का इलाज संभव हो। So this clearly emphasizes that it should be the jurisdiction of a doctor or a specialist only to choose the appropriate medicine available at the counter. पर हम क्या देखते हैं, हमारे देश में, अ, केमिस्ट की दुकान पे सारी दवाइयाँ उपलब्ध होती हैं और वो भी बिना प्रिस्क्रिप्शन के। हम कोई भी दवा ले सकते हैं, चाहे हमें उसका एक्शन, उसका साइड इफ़ेक्ट्स या उसका कुछ दुष्परिणाम हमें पता हो ना पता हो, पर वो वहाँ पे उपलब्ध हो जाती हैं। So off the counter distribution of medicine by a layman, it should be strongly discouraged and condemned. देखा सैल न औषध चीना, सहसा कपि उपार गिरि लीना, गही गिरि निशि नभ धावत भयउ, अवधपुरी ऊपर कपि गयउ। हनुमान जी बड़ा सा पहाड़ लेके जब जा रहे थे तो वो अवधपुरी के ऊपर से गुजरते हैं और भरत जी उन्हें देखते हैं और वो समझते हैं शायद कोई राक्षस अवध, अव-, अयोध्या के ऊपर से जा रहा है, और वो एक झट एक तीर मार के उन्हें गिरा देते हैं, जिससे कि हनुमान जी कुछ समय के लिए बेसुध हो जाते हैं। अब देखिए, हनुमान जी को भी भरत जी को कन्विंस करना पड़ता है कि वो तो राम सेवक हैं और राम जी के कार्य के लिए ही वो पहाड़ लेके जा रहे हैं। जब हनुमान, अ, भरत जी कन्विंस हो जाते हैं उसके बाद ही हनुमान जी को आगे जाने की अनुमति मिलती है। Similarly family members and close relatives जो होते हैं पेशेंट के, उनको भी हमें तरह तरह से समझाना पड़ता है, कन्विंस करना पड़ता है, उनके एप्रीहेंशंस को दूर करना पड़ता है, और जब वो कन्विंस होते हैं तभी आगे इलाज या ऑपरेशन की अनुमति हमें मिल पाती है, जो कि बहुत बार कई बार डिले होने का कारण हो जाती है। इस प्रकार हमारी तरह हनुमान जी भी बहुत से ऑब्स्टिकल पार करते हुए संजीवनी का वो पहाड़ लेके पूरा लंका पहुंचते हैं। सुषेण वैद्य उसमें से संजीवनी से लक्ष्मण जी का उपचार करते हैं, वो ठीक हो जाते हैं और प्रभु राम बहुत खुश होते हैं। और पर देखिए वो फुल डिग्निटी और रिगार्ड्स के साथ उन्होंने सुषेण वैद्य को लंका वापस भिजवाया गया। रावण को इन सब इंसिडेंट्स का ज़रूर ज्ञान था। वो चाहता तो सुषेण जी का वध कर सकता था, उन्हें दंडित कर सकता था because of his action of treating a enemy soldier. But prevailing the medical ethics at that time, he never said, he never questioned Sushen. And Sushen ji ने भी अपना फ़र्ज़ पूरा किया एक जीवन बचाने के लिए। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि वो किसी दुश्मन के फौज का या आर्मी के सिपाही को ठीक कर रहे हैं। This episode of Ramcharitmanas is an exemplary tale highlighting the respect and trust that a physician of those time commanded. Tulsidas ji, he highlighted the just and respectful environment for the physician in the society at that time, so that the health, health personnel could execute their duties without any fear or prejudice. For a doctor, friends, a patient remains a patient first, irrespective of the gender, caste, creed, religion, as well as social and political status. Tulsidas ji advised physicians also to remain true to their duties. What we observed is that in those days, a physician was safe, even in the kingdom of an autocratic ruler such as Ravan. But do you think the same situation is true in the pre- present medical scenario? Currently, the healthcare system in India is facing a, a very difficult time, despite the improvements brought about in mobilizing resources and distribution, as well as the strict implementation of laws. परिणाम जो देखने को मिलता है, ये जो एक नाजुक ट्रस्ट, एक प्यारा सा ट्रस्ट डॉक्टर और नाजुक ट्रस्ट, एक प्यारा सा ट्रस्ट डॉक्टर और पेशेंट के बीच में था, उसका बिखरने का। इस ट्रस्ट के टूटने से क्या होता है, जब रिलेटिव्स जो होते हैं उनका गुस्सा डॉक्टर पे फूटता है, उन आक्रोश होता है, डॉक्टर्स पे असॉल्ट होते हैं, अस्पतालों में तोड़फोड़ की जाती है और इसकी प्रतिक्रिया में डॉक्टर स्ट्राइक पे चले जाते हैं, जिससे कि जनसाधारण को भी मुश्किलें फेस करनी पड़ती हैं। और इससे और ज़्यादा जो कंसर्न है वो है कि बहुत से डॉक्टर्स जो हैं वो दूसरे देशों में माइग्रेट हो जाते हैं, जो कि हमारे अपने देश के लिए एक वैल्यूएबल एसेट साबित हो सकते हैं।
Friends, I think this is the time and need of the hour to do self introspection. और जब शायद हम अपने को इम्प्रूव कर सकें तो शायद ये समाज में भी ये मैसेज जाएगा और धीरे-धीरे इस रिश्ते में बदलाव आ सकेगा। और रामचरितमानस से हमने ये सीखा, ये देखा, चाहे कोई भी एरा हो, कोई भी युग हो, कोई भी टाइम हो, कोई भी जोग्राफिकल सेटिंग हो या लोग हो, जो ह्यूमन इमोशंस होते हैं, जो कैरेक्टर्स उसमें इन्वॉल्व होते हैं और रिएक्शन टू जो वेरियस सिचुएशंस होती हैं, वो हर एरा में एक जैसी होती हैं। हेल्थ केयर सिस्टम में प्रॉब्लम्स पहले भी थी, आज भी हैं, चाहे वो राम राज्य था, चाहे वो आज का समय है, पर Ramayan के कारण, Ramayan के एथिक्स के कारण we were successful in mobilizing our inner strength to overcome these issues. तो आज समय है कि हम Ramayan को सिर्फ पढ़ें नहीं, सिर्फ सुने नहीं, उसको आत्मसात भी करें। और इसके कारण, इसके कारण ये ज़रूरी है कि समाज में भी इम्प्रूवमेंट आ सकता है, क्योंकि ram कृपा नासई सब रोगा, ram कृपा नासई सब रोगा, जो अहि भांति बने संजोगा। सदगुरु वैद बचन विश्वासा, संयम ये न विषय के आसा। ये दोहा मैंने उत-, अ, उत्तरकांड से लिया है रामचरितमानस से, जिसमें तुलसीदास जी कहते हैं कि all the ailments can be eradicated by Lord Ram's grace if the following factors combine. First, the faith in the words of physician in form of a true preceptor, and second, self-restraint towards sensual pleasures. जय श्री राम। अंत में एक बात मैं और बोलना चाहती हूँ कि this presentation of mine is my own perception, my own thoughts and feelings. If I have hurt somebody, I apologize for that. Thank you so much.